एक जो जागा हुआ दिमाग और सोता हुआ दिमाग है यह सारा खेल शारी जिंदगी इन दो दिमागों की सिंदगी है अब अब आपको पहले स्ट्रेस है क्लब जाना है मूगी जाना है क्योंकि मन को डिस्ट्रक्ट करना है हम डिस्ट्राक्शन और पीस इन दो वर्डों के बीट में डिफरेंस नहीं दूड़ पाते हैं हमारी जो आशान्ती है माइंड टेल इस्टेबिल अनस्टेबिलिटी उसमें सबसे बड़ा रोल है डिस्ट्राक्शन था क्योंकि रामायन रामचरिक मानस का सीधा उसके सद्ध्धानतों का प्रसार ऊकाशन फ्रेंट्स जानने बहुत जरूरी है हमनारे पास केक्टलिजम ने क्या किया कि हमें बहुत सारे काम करने नहीं दिया, हम नहीं किया, यह से अगर हम religion को लें, तो आज religion की हाला जो इतनी बुरी होई उसकी वज़ाए यह है, कि हम सब religious functions करते हैं, rituals करते हैं, लेकिन हम खुद नहीं करना चाहते हैं, हम कोई शास्त्र नहीं पढ़ना चाहते हैं, हम कोई किताब नह हमारे लिए पढ़ेगा, हमने एक प्रोहित हिंदू हिंदू ने हायर कर लिया, मुझे आज भी आदे एक बड़ा अच्छी कंटा है, मतलब मेरे साथ, कि हमारे हाँ, वो हिंदों क्या होता है, अखंट रामायन, तो मकान बना तो अखंट रामायन का पाथ हुआ, तो वो मग सब्सक्राइब करें, यह उनकी जिम्मदारी होगी कि वो आकर आपके घर में एक पेज, दो पेज, पाच पेज, दस पेज, वो खतम करें, क्योंकि रामायन, रामचरिक मानस का सीधा उद्देश्ता, उसके सिध्धानतों का प्रसार, इसलिए कहा गया कि उसको पढ़ने से उससे बड़ा फाइदा मिलेगा, इसलिए ऐसी बातें कही गई कि जो उस सबाब मिलेगा, जो वाईवल पढ़ेगा उससे सबाब मिलेगा, जो रामचरिक मानस का पढ़ेगा, वो सबाब यही है कि जब आप उन्हें पढ़ेंगे, और उनसे आप चीज़ों को सीखेंगे, उस सीखने से आपको सबाब मिलेगा हमने क्या किया हमने इस capitalist के युग में हम इतने बिजी हो गए थे कभी-कभी ऐसा होता था कि बस टाइम हो रहा है अब इस्टिटूट जाना है क्लास लेनी है तो आज प्राणयाम नहीं हो सकता ध्यान नहीं हो सकता हमने बहुत जरूरी चीजों से अपनी जंदिगी में कॉंप्रमाइज कर लिया था मैं अपनी बात करना हो तो जागने की बात कर रहा है कि जागो अब आपको पहले यह था कि बड़ा इस्ट्रेस है क्लब जाना है मूवी जाना है क्योंकि मन को डिस्ट्रैक्ट करना है अच्छली हम डिस्ट्रैक्शन और पीस इन दो वर्डों के भी इसमें डिफरेंस नहीं दूर पाते हैं हमारी जो आशान्ती है माइंड टेल इस्टेबिल अन्स्टेबिलिटी उसमें सबसे बड़ा रोल है डिस्ट्रैक्शन का कि बड़े माने कल भी शायद यह बात कही थी कि बड़ा डॉमस्टिक वाइलेंस हुआ बड़े बच्चे मार खाये बेचारे उसकी वाज़े यही थी कि हमने डिस्ट्रैक्शन को शान्ती समझ रखा था ज और जैसे ही आप जड़े और जानेंगे तो तीसरी चीज जो आपकी जन्दगी में होगी वह होगी उठेंगे याप petits naszej करिए और वो जागरिती जो आपके अंदर पैदा होगी वही आपको पचाई एक जो जागा हुआ दिमाग और सोता हुआ दिमाग है यह सारा खेल सारी जिंदगी इन दो दिमागों की जिंदगी है अवेकेंड माइंड एड़ स्लीपिंग माइंड और स्लीपिंग माइंड वो कितना भी पहले कहीं भी पहले कुछ भी कर ले उसके काम में कहीं नगी कमिया रहेंगी और वो परेशान रहेगा आपको जिंदगी में बस एक चीज क्लियर करनी हो रहे है आपको संसारी बनकर रहना है या सन्यासी बनकर यह दो में से आप यह एक चीज क्लियर कर लिजगा नहीं को पूरी जिंदगी आपकी नर्क बन जाएग यह बहुत बड़ा फैसला है जिंदगी में कि आप संसारी बनकर रहेंगे या सन्यासी बनकर और इससे भी बड़ा एक फैसला है कि मैं संसार में भी रहूँगा लेकिन सन्यासी बनकर रहूँगा वो तो सुपर टैलेंट की बात है राजा जनद ऐसा मुश्किल है जैसा एक्सप्लाइटेशन का खेल है इसके सिवा कुछ भी नहीं जो आपको प्यार करते हैं वो आपको एक्सप्लाइट करेंगे जो आपके अपने हैं अपना का मतलब ही हुई एक्सप्लाइटर हो सकता आपको बुरा लग रहा हो लेकिन जो भी गरीब हैं विकमंगे हैं उनका क पर इस धर्ती पर लोगों के परशान होने का रीजन यह है कि वह क्लियर नहीं कर पा रहें कि वह संसार में रहेंगे यह संसार के बाहर रहें कि बुद्ध महवीर छोड़ दिया संसार कि अगर यह एक्स्प्लाइडेशन का गेम है हमें नहीं रहें तो किसी ने उन्हें चेडाई नहीं किसी ने उनकी बुराई ही नहीं की जिन्दा रहे तो लोगों ने की क्योंकि बड़ी-बड़ी बाते कहते रहे इससे धार्म के लोगों को बड़ा जब भी कोई आदमी यह लाइटिंड होता है तो यह धार्मिक वर्ग है धार्मिक अब रोहिट मौलाना इसको बड़ा ये बिसिकली बिजनेसमेन है यह समाज को बांधने का काम करते हैं समाज को भढ़काने का काम करते हैं किसी मेरे मित्र ने फेस्टाबूक पर में आपके भिकमंगे पंद से ही वो पंडित महां बैठा हुआ है पंडित अपने बल पर नहीं बैठा है कि किसी गाउं में अगर कोई आदनी बिमार ही ना हो तो वहां डॉक्टर बचेगा कैसे यह जो आप पंडितों की पुराई करते हो ना उससे पहले आप अपनी सेल्फ किया करो आप मंदिर चाहते हो कि भगवान नौकरी लगवा दो कि सबसे बड़े भिकमंगे तो आप ही हो और भगवान आइस में लगवाना वो भी प्रॉपर आइस में भगवान और कैडर भी भगवान यूपी दिलवा दे इतनी तो आपकी मांगे हैं कि सेंट्रल नौकरे घर में रषादी होजाए भगवान मगई तो आपकी दू कि मांगे हैं तो और वों के सपनें को पूरा करता है यह मॉलाना यह बुरहित यह आपके सपनों के सौधागर है्यापके सपनों के पूरा यह अपनी से जिंदा नहीं है इन को आपने जिंदा रखा है इसलिए इनको कुछ कहने से पहले आप स्वयम को जरूर देखें और नप्पे परसेंट लोग इस दुनिया में भगवान के भरोसे जीते हैं इसलिए ये वर्ग कभी खतम नहीं होगा मेरे एक बत्र है अमबेटकर जी को भगवान मानते हैं मैं तो उन्हें बुद्ध मानता हूं कि वह भगवान मानते हैं कि बड़ा पूजा पाठ करते हैं बड़ा लब अब रीत रिवाज कर्मकांड का बड़ा विरोध करते हैं और बुरोईत पर को बड़ा काली देते हैं कि एक वारे सौभागे से में घर पहुंच गया ऐसे ही अट्रेंडम बहुंच गया तो उनकी मानता जीदी भार्ट उन्हें कहां कि अब अब अंदर आजो पूजा हो रही मैंने का पूजा किस चीज की तो मैं अंदर पहुंच तो वो तो विचारे एकदम उनका चेरा पीला पड़ गया हूंज असे देख रहे हैं मैं तो बहुत असा भाइसा बड़ा मस्त हुआ आया ड्रॉइंग रूम में बैठा विचारे आया भागते हुए आते कंटे बाद आसने लगा रहे आरे यार तुम मरे हुए लोग तुम पुरोहितों को खतम कर पाओगे तुम कभी नहीं खतम कर पाओगे वो अमबेटकर एक बहुत साहसी आदमी है उतनी साहस लाना ही अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है इसलिए तो वो दुनिया से बिलकुल अलग आदमी है उसको फॉलो करना अपने आप में एक क्रांती है गांधी को फॉलो करना अमबेटकर को फॉलो करना बुद्ध क को फॉलो करना इस सारे कि इसाई मुल्क हैं कहते हैं लव इस गौड एक देश पर हमला करते हैं फिर उसे बरबात करते हैं फिर इनकी इसाई मिशनरिया वहां पहुंसती है इन निम दुसान दुसरी गेंग आकर वहां सेवा करती है यह सब पैगंबर बिल्कुल अलग तरह के लोग बहुत अलग तरह के लोग आपको जंदिगी में एक चीज डिसाइड करनी है अगर आपको सन्यासी बनके रहना है वहलब संसार आपको नहीं चाहिए आपका कोई विरोध नहीं करेगा आपको कोई दुश्मन नहीं होगा आप पढ़े रहिए हमिआलय सिवपुरी में परमुपूरी में एह मैं साथ फ्रिक्सिन करतम लेकिन अगर आपको संसार है और आपको उपर उठना राजा रक्ना कंषना प्ने सर कि पूरी जुन्या आकको बोले इलाही थाब यह आसानी से नहीं होगा सर तो आप के बगल के लोग ही आपको काटने की कोशिश करेंगे करेंगे ही मेरे बड़े सारे बच्पन के मित्र जो मुझे देखते होंगे वह बिचारे बहुत गुस्से में भी आते हूं तुमने तो जिंदिगी में कभी पढ़ाई नहीं की तुमको यह सब बाते कैसे पता चिल मेरे मैं उस आँख में ध्यान करता हूं भगवान सब बताते रहते हैं मुझको इसलिए तो मैं आपसे बार बार कहता हूं सेल्फ ट्रांस्वरमेशन इस इन यॉर हैंड मस तुम डिस्ट्रैक्शन को खतम कर दो और अपने कॉंसेट को क्लियर कर लो